तो दोस्तों एक बड़ी खुशखबरी यहाँ पर अभी अभी हाई कोर्ट के डबल बेंच के द्वारा जो है वो सुनाई गई है, दी गई है। आप सभी अभ्यर्थियों के लिए के लिए नई shikshakbharti की यहाँ पर जो है आ, आ, कहा गया है कि एक नई प्राथमिक shikshakbharti जो है आपको तीन महीने में कहीं ना कहीं कंप्लीट करनी है। और यहाँ पर हम आपको बता दें कि इनमें जो पदों की संख्या है, ये पद कितने कुछ होंगे उसके बारे में बात करेंगे। आखिर कौन सा मामला था कि अचानक से यहाँ पर जब हम डबल बेंच की बात करें, उन्होंने जो अभी फैसला सुनाया उसके बाद जो है ये चीज़ देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर दोस्तों हम बात कर रहे हैं अड़सठ हज़ार पाँच सौ की भर्ती। अगर आपको याद हो, अठारह जून 2018 के एनसीटीई की गजट के पहले केवल डीएलएड या बीटीसी ही प्राथमिक में वैलिड था, उसमें बीएड जो है वैलिड नहीं था। अड़सठ हज़ार पाँच सौ की जो भर्ती हुई और जो उनहत्तर हज़ार की भर्ती हुई, उसमें जो शिक्षा मित्रों का समायोजन था उनको ख़त्म करके ये भर्तियाँ जो है वो आई थी। अड़सठ हज़ार पाँच सौ में लगभग चौबीस हज़ार सीटें बच गई थीं, जिसमें बीटीसी या डीएलएड ही वैलिड था। उसके बाद ये हुआ, आपको याद हो विधानसभा चुनाव से पहले सत्रह हज़ार पदों पर भर्ती देने की बात की गई थी। चौबीस हज़ार में से छः हज़ार आठ सौ जो एक सूची जारी हुई थी, ये कहा गया था माननीय शिक्षा मंत्री के महोदय के द्वारा उस समय के जो तत्कालीन थे कि 6,800 पद हम 24,000 में निकाल देंगे। लगभग 17,000 पदों पर नोटिफिकेशन भी आया था, लेकिन वो भर्ती कंप्लीट नहीं हो पाई थी, क्योंकि नोटिफिकेशन दिया उसके बाद कुछ हुआ ही नहीं। ये वही पद हैं। अभी फिर से कोर्ट ने कहा है कि आपको पूरे के पूरे चौबीस हज़ार, आप मान के चलिए लगभग सत्ताईस हज़ार पद जो हैं उन पर आपको एक नई प्राथमिक shikshakbharti देनी है। यहाँ पर जब हम उनहत्तर हज़ार shikshakbharti की बात करते हैं तो अभी ये भी कहा जा रहा है कि जो वहाँ पर आरक्षण संबंधी घोटाला देखने को मिला है, उनमें कहीं ना कहीं बिना कैंडिडेट्स को निकाले जो चार साल से नौकरी कर रहे हैं, हम क्या करें, उनको ये सीटें दे दें। लेकिन फ़िलहाल के लिए कोर्ट ने बोला है कि इन पर आपको नई shikshakbharti देनी है। तो अभी ये मामला अब आप देख पा रहे होंगे, अभी नए नए आदेश देखने को मिल रहे हैं। अभी कुछ दिन पहले उनहत्तर हज़ार भर्ती को लेकर के था, आज आपका नई shikshakbharti को लेकर के यहाँ पर बात जो है वह की जा रही है। मैं आपको बता दूँ, ये जो अड़सठ पाँच सौ का जो मामला था ये 2020 से ही कोर्ट में चल रहा था। तीस तैंतीस का मामला था, तीस तैंतीस कट ऑफ के आसपास जो चालीस पैंतालीस किया गया था। और आपको यहाँ पर मैं बता दूं, ये केस स्टेटस जो है फर्स्ट हियरिंग डेट इसका पंद्रह फरवरी 2020 था। नेक्स्ट हियरिंग आज ही सत्ताईस अगस्त 2024 को हुई है और इसका फैसला जो है वह सुना दिया गया है। तो यहाँ से कहीं ना कहीं अब उम्मीद बनती है नई प्राथमिक shikshakbharti ने, क्योंकि यहाँ पर कोर्ट ने भी अब दखल दे दिया है और उसने कहा है कि नई प्राथमिक shikshakbharti आप करिए। आगे कुछ और इन्फॉर्मेशन मिलती है तो हम आपको उससे अवगत ज़रूर करवाएंगे। बने रहिए हमारे साथ में। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, बाकियों तक भी इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें।